So hey guys मैं back it again with a new informative video. So guys आज के वीडियो में हम बता बात करने वाले हैं बजाज कंपनी के बारे में। बजाज की जो पल्सर बाइक है उसके बारे में, पल्सर सीरीज़ के बारे में। तो हाल फ़िलहाल में बजाज ने काफ़ी सारी बाइक लॉन्च की है, जैसे कि एन टू फिफ्टी हो गई, एन एफ़ टू फिफ्टी हो गई, जो अभी नई नई लॉन्च हुई है। और उसके बाद शायद बजाज ने टू ट्वेंटी को डिसकंटिन्यू करने का भी प्लानिंग कर लिया, जितने यूनिट्स बचे हैं वो बेचने वाली है और उसके बाद डिसकंटिन्यू कर देगी मेरे ख्याल से। ये भी गलत है काफ़ी। पर आज के वीडियो का टॉपिक रहने वाला है हमारा पल्सर 150 के बारे में, जो कि काफ़ी लेजेंडरी बाइक है, जिसके कारण ही इंडिया में पल्सर काफ़ी फेमस हुई थी, पल्सर सीरीज़ फेमस हुई थी। उसके बाद ही 180 आया, उसके बाद ही 220 आया। और 220 को भाई इंडिया में काफ़ी प्रीमियम स्पोर्ट्स बाइक माना जाता था पहले भी और अभी भी। अभी भी 220 निकलती है तो भाई लोगों का जो अटेंशन मिलता है वो काफ़ी अलग रहता है, चाहे आर वन फाइव हो चाहे के टी एम हो, उससे लाख गुना अच्छा अटेंशन उसको मिलता है, क्योंकि जो उसका क्लासिक लुक है और जो उसकी हेडलाइट है, जो उसका पूरा पोस्चर बनता है, वो काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं पल्सर 150 के बारे में। तो जैसा कि जानते हो, हाल फिलहाल में अभी उन्होंने लॉन्च किया है पल्सर आ, क्या बोलते हैं पी वन फिफ्टी को, जैसे देखते हो आप वीडियो में। तो इसका लुक भाई ज़्यादातर लोगों को पसंद नहीं आ रहा, सामने से बिल्कुल ग्लैमर जैसी लगती है, टायर साइज भी अच्छा नहीं है और इंजन का रिफाइनमेंट ठीक है, पर इंजन में जो पंच आना चाहिए, जो पावर आना चाहिए, वो पावर बिल्कुल नहीं है इंजन के अंदर में। और बजाज क्या करने वाली है कि जितने यूनिट्स पल्सर 150 के बने पुराने शेप वाले, उसको बेचेगी और उसके बाद शायद डिसकंटिन्यू करने वाली है, ऐसी न्यूज़ आ रही है, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए बजाज को, क्योंकि पल्सर काफ़ी अच्छी सीरीज़ है और ये सब बाइक उसके नाम से नहीं बिकेगी मेरे ख्याल से, कुछ दिन लेंगे लोग पर उसके बाद पल्सर का हालत बहुत ख़राब होने वाला है, ठीक है। जैसा कि सुजुकी का हालत हो गया था बीच में, तो मेरे ख्याल से नहीं चलेगा वो बिल्कुल भी। अपना पर्सनल ओपिनियन है मेरा भाई, किसी को कोई और कुछ ओपिनियन देना तो कमेंट कर देना, ठीक है। तो देख सकते हो मैं जो अभी पल्सर 150 है उसमें A B S V B S बहुत सारा चीज़ दिया गया था, मीटर भी अच्छा है उसका, जो पुराने वाले का बता रहा हूँ आपको मैं, तभी इनको ज़रूरत नहीं था कुछ वो करने का, ठीक है। क्योंकि उसमें जो चीज़ें आ रही हैं बहुत पहले से, वो अभी अभी कंपनी देना चालू की है, जैसे डिजिटल मीटर हो गया, हेडलाइट हो गया, पार्किंग लाइट्स हो गया और एलईडी टेल लाइट हो गया, ये अभी अभी कंपनी दे रही है। पर जो उसमें आ आ रहा है पहले से पल्सर 150 में, वो उसका कोई मुकाबला नहीं है, कोई तोड़ नहीं है उस चीज़ का, ठीक है। और पल्सर में एक सीरीज़ है एन एस करके, एन एस भी काफ़ी अच्छी सीरीज़ है, पर पल्सर ने उसको भी बेकार कर दिया 160 और 125 को लॉन्च करने के बाद, क्योंकि भाई जो पल्सर 200 एन एस का जो टोरा था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया उसके बाद। और 125, 160 का कोई भी स्टिकर चेंज करा के उसको 200 बना लेता है, किसको क्या पता सीसी क्या है, सीसी क्या है उसकी, ठीक है। और जो पावर आनी चाहिए इनिशियली, वो पावर भी नहीं है उसके अंदर बिल्कुल भी अब, क्योंकि मैंने 125 भी चलाया है, 160 भी चलाया है और मैंने बी एस थ्री टू हंड्रेड भी चलाया है, जो कि 2013 या 14 का मॉडल था वो, जिसमें सबसे तगड़ी पावर थी, जो गाड़ी 160 आराम से हिट करती थी। उसमें मीटर एरर भी था थोड़ा, पर आराम से हिट करती थी 160। तो ये बात हो गई एन एस की। और पल्सर 150 को डिसकंटिन्यू नहीं करना चाहिए बिल्कुल भाई, मार्केट के हिसाब से। और इसके बाद मेरे ख्याल से बजाज का बहुत हेट पड़ने वाला है अगर वो बाइक डिसकंटिन्यू हुई तो।
तो यही था इन्फॉर्मेशन देने के लिए। और इसका लुक काफ़ी अच्छा लगा था भाई मेरे को, जब भी मतलब बचपन से देखता है आदमी तो उसको ड्रीम बाइक जैसे होता है तो मेरा भी खुद का ड्रीम बाइक था एन एस भी ड्रीम बाइक है मेरा, और वन फिफ्टी भी ड्रीम बाइक है, और वन फिफ्टी तो मेरे कई सारे रिलेटिव के पास है, मैंने एक वीडियो भी डाली थी पुराने चैनल के ऊपर, अगर जो मेरे को पुराने चैनल से फॉलो कर रहा है उसको पता होगा, ठीक है। Pulsar two two thousand seventeen model का वन फिफ्टी का रिव्यू डाला था मैंने उसके ऊपर। तो इस वीडियो में इतना ही था, और मैं बजाज से रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई प्लीज़ डिसकंटिन्यू मत करो उसको, उसको भी रखो साथ में, पी वन फिफ्टी की रखो, बस जिसको जो पसंद आएगा वो बोलेगा। पर मेरे ख्याल से अगर आप डिसकंटिन्यू करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा हेट मिलने वाला है और आपकी बाइक्स नहीं सेल होंगी उतनी अच्छी मार्केट में, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, have a nice day. Video अच्छी लगी लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। JAI SHREE RAM.